नमस्कार आज हम समस्ते हैं संस्थाओं का उद्विकास उद्विकास से मतलब है कि किसी संस्था की उद्पत्ति कैसी हुई कि starting point से last तक उसके विक्सित संस्था के रूप में आने तक किस-किस इस तर से गुजरती है तो संस्थाओं का उद्विकास के बारे में अमेरिकन समाशास्त्री समनर ने अपनी पुस्तक जनरीती में उसके बारे में बताया है तो आईए हम समस्तें point wise कि संस्थाओं का उद्विकास किस तरीके से होता है तो सबसे पहले तो संस्थाओं का प्रारंब सर्प्रिथम व्यक्ति के आवशकताओं को पूरा करने का उसके मन में जब विचार आता है, तब उसको वो क्या करताया? आवशकताओं को पूरती करने के लिए उसको कारे करेगा अपनी आवशक्ताओं को पूरा करने के लिए कुछ कारे करेगा, तो उस चीज का विचार आना, उसके बाद क्या होगा? धीरे धीरे जब उस कारे को बारबार करने की आदत बनेगी उसकी, किसी भी व्यक्ती की या किसी सम्हो विशेश की, जो विचार उसके मन में आया है, उ तो आदत के रूप में परिवर्तित होगी, फिर क्या होगा, कि पुन्रावृत्ती से जब उसकी उपियोगिता देखने को मिलेगी, कि व्यक्ति सोचेगा कि ये आदत इसकी बारबार पुन्रावृत्ती होगी या बारबार उस कारे को किया जाएगा, तो उसकी पता चलेगा कि कितनी उपियोगिता हैं उसकी समाज में, कितना अच्छा कार किया जा सकता है समाज के लिए, तो उसको उपयोगिता का पता चलेगा और सामोहिक रूप से व्यक्ति उसकारी की पुन्रावित्ती करने लगते हैं ठीक है अभी एक व्यक्ति कर रहा था फिर जब उसकी उपयोगिता पता चली तो क्या होगा सामोहिक रूप से व्यक्ति उसकी पुन्रावित्ति करने लगेंगे और वह बन जाएगी जनरीती फिर है जब इन जनरीतियों को समाज माननेता प्रदान कर देगा और ये जनरीतिया एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में हस्तांत्रेत होगी क्योंकि उसकी उप्योगिता लोगों को पता चल गई है तो वो जनरीती जाहिर सी बात है एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में हस्तांत्रेत करेंगी और जब ये एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी में जाएंगी तो वो हो जाएंगी प्रथा, फिर जब इन प्रथाओं को समू की स्विक्रती मिलेगी, या जब ये समझा जाएगा कि ये प्रथाओं मानव के कल्यान के लिए बहुत आवश्यक हैं, इससे मानव का विकास हो सकता है, उनका कल्यान हो सकता है, तो ये बन जाएंगे लोकाचार फिर जब इन लोकाचारों को एक वविस्थित संरचना एक कारे प्रणाली विक्सित होगी कारे करने का तरीका विक्सित होगा कि इन कारे को किस तरीके से किया जाए नियम बनेंगे ट्राडिशन बनेंगे तब वह संस्था का रूप ग्रहन कर लेंगे इस प्रकार संस्थाओं का विकास या संस्थाओं की उत्पत्ती पहले व्यक्ति के मन में विचार आता है, फिर वो आदत बनती है, उसके बाद जनरीतियां बनती है, उसके बाद वो प्रथाओं की रूप में परिवर्तित होती है, फिर वो लोकाचार बनती है और फिर या जटिल प्रक्रिया है